एक पत्नी आशिक से मोहब्बत करके हुई बर्बाद। उसका पति भी कम नहीं था। दोस्तों, फिर पुराने किले में उस लड़की की मिलती है लाश और उसका पति चलाता है सेक्स रैकेट। आखिर क्या हुआ था, इस घटना की पूरी सच्चाई जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है महाराष्ट्र के पुणे की। महाराष्ट्र के पुणे में अर्चना नाम की एक लड़की रहा करती है, जिसकी उम्र 24 साल है और वह अपने माँ बाप के साथ आराम से रहा करती है। वह थोड़ी हंसमुख स्वभाव की है, जिस किसी से भी मिलती अच्छे से हंसकर बात करती और लोगों के दिलों में अपनी जगह बना लिया करती है। यानी कि हंसमुख स्वभाव का कोई कोई बच्चा रहा करता है। ऐसी ही अर्चना थी। अब अर्चना बड़ी हो रही थी तो उसके माँ बाप को उसकी शादी की चिंता सताने लगती है और फिर उसके माँ बाप उसकी शादी के लिए एक लड़का ढूंढने लगते हैं। तो उनके माँ बाप को एक लड़का मिल जाता है और फिर उसकी शादी कर दी जाती है। बड़ी धूमधाम से उसकी शादी होती है और शादी होने के बाद वह अपने पति के घर जाती है। यहाँ पर जो वह लड़की थी अर्चना, थोड़ा सा खुश मिजाज की थी, तो वहाँ पर जाकर जो ससुराल होती है वहाँ पर उन लोगों का व्यवहार थोड़ा सा अलग था, क्योंकि हर परिवार का एक अलग ही व्यवहार होता है। तो वहाँ जाकर वह अपने पति के साथ थोड़ा सा उसका झगड़ा होने लगता है। अब वह अपने माँ बाप से आकर कहती है कि मेरी मेरे पति के साथ नहीं बनेगी, क्योंकि वह मेरी तरह का है ही नहीं, वो तो चुपचाप रहता है, गुमसुम रहता है। लेकिन उसके माँ बाप ये सोचते हैं कि अभी अभी गई है उस घर में, धीरे धीरे उस घर में अपने आप ही एडजस्ट हो जाएगी, अभी अभी इसको थोड़ी सी आदत नहीं है, क्योंकि यह तो खुशमिजाज है और ससुराल में हर एक इंसान इस तरह से नहीं रह सकता जैसे यहाँ पर हम इसके साथ रहा करते थे। दोस्तों, अब क्या होता है, अब धीरे धीरे कुछ समय और गुजरता है तो अपने पापा से आकर कहती है कि मैं उस घर में नहीं रह सकती, मेरी उस पति से बनती नहीं है और मैं अब उस घर में नहीं जाऊंगी। लेकिन उसका पिता फिर भी उसे ज़बरदस्ती उसके ससुराल भेज देता है और फिर से वह अपने ससुराल चली जाती है। लेकिन दोस्तों, वो कहते हैं जब किसी को नहीं रहना तो नहीं रहना, कोई ना कोई बहाना लगाकर निकल लेते हैं ऐसे लोग। ऐसा ही इस लड़की ने किया। यह लड़की जब वहां पर रहा करती थी, खूब इसके पति के साथ लड़ाई होती, लेकिन मंगलसूत्र पहनकर निकल निकला करती निकला करती, जिससे लोगों को पता ना चले कि इनके घर में लड़ाई है। लेकिन कब तक यह ड्रामा वह झेलती। एक दिन वह घर से निकल जाती है और फिर वह अपने मम्मी पापा को बता देती है कि मैं अब इसके साथ नहीं रहूंगी, और फिर वह एक नौकरी के लिए इंटरव्यू जाकर दे देती है। वह नौकरी एनजीओ की होती है और एनजीओ की नौकरी में के इंटरव्यू में वह सेलेक्ट हो जाती है और फिर वह एनजीओ में नौकरी करने लगती है। एनजीओ में उसके साथ एक संतोष नाम का एक लड़का भी उसके साथ नौकरी करता है। अब वह दोनों एक साथ नौकरी करते हैं तो जो संतोष होता है वह उसका दोस्त बन जाता है। संतोष से उस लड़की की दोस्ती हो जाती है और वह लड़की अपने घर की सारी बातें संतोष को बताने लगती है। संतोष समझ जाता है कि इसकी इसके पति के साथ बनी नहीं है और उसको छोड़ करके यह नौकरी करने के लिए आई है। अब संतोष इस मौके का फायदा उठाना चाहता था और अब वह अपने अंदर इतने गुण पैदा कर देता है कि अर्चना को लगता है कि मेरे पति से तो यही बहुत अच्छा है। यानी कि यह होता है, जब कोई इंसान किसी लड़की को फंसाता है तो वह अपने अंदर पूरे गुण यानी कि सर्वगुण संपन्न हो जाता है। यही दुनिया में होता है। ऐसा ही यहाँ पर होता है। संतोष के अंदर बहुत सारे गुण आ जाते हैं, वह हर बात को अर्चना को पूछा करता, उसका ख्याल रखा करता है। अब अर्चना समझने लगती है कि मेरे पति से तो यही अच्छा है। अर्चना संतोष से प्यार करने लगती है, संतोष भी अर्चना से प्यार करने लगता है और दोनों की प्रेम प्रक्रिया इतनी ज़्यादा चल जाती है कि ऑफिस में काम करने वाले लोग भी उनके प्यार को एक तरह से अप्रिसिएट करते हैं, एक तरह से अप्रिसिएट करते हैं और उनको बधाइयाँ देते हैं। लोग कहते हैं कि प्यार हो तो अर्चना और संतोष के जैसा होना चाहिए। लेकिन दोस्तों धीरे धीरे कुछ समय गुजरता है तो अब क्या होता है, 15 दिसंबर 2005 को दोनों पुणे में पौष इलाके में एक फ्लैट खरीदने का प्लान बनाते हैं। दोनों ही एक साथ रहना चाहते हैं पति पत्नी की तरह। तो दोनों ही कुछ पैसे इकट्ठे करते हैं और जो अर्चना होती है वह कुछ ज़्यादा पैसे इकट्ठे कर लेती है और जो संतोष होता है उसके पास कुछ कम पैसे होते हैं। तो दोनों मिलकर के कह देते हैं कोई दिक्कत नहीं है, रहना तो हम दोनों को ही है। तो वह फ्लैट को खरीद लेते हैं। फ्लैट खरीदने के बाद अब जो संतोष होता है वह अर्चना के साथ उसी फ्लैट के अंदर पति पत्नी की तरह रहने लगता है। यहाँ पर अर्चना अपने घर वालों को खबर भिजवा देती है कि अब मैं अपने पुराने पति के पास नहीं आऊंगी, मैं तो अब दूसरे लड़के के साथ रहती हूँ और वह मेरा पति ही है एक तरह से। अब दोस्तों यहाँ पर उस फ्लैट के अंदर संतोष और अर्चना दोनों एक साथ रहने लगते हैं और धीरे धीरे कुछ समय गुजर जाता है और धीरे धीरे अब क्या होता है, 4 नवंबर 2006 को अर्चना वहां से गायब हो जाती है। जैसे ही वहां से अर्चना गायब होती है तो अब जो उसके घर वाले होते हैं वह उसको इधर उधर ढूंढते हैं और जो अर्चना का जो नया पति बना था संतोष, वह भी इधर उधर उसको ढूंढने लगता है और पुलिस के साथ भी उसको ढूंढवाता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, जो अर्चना के माँ बाप होते हैं अब वह उसके पुराने पति के ऊपर आरोप लगा देते हैं कि उसके पुराने पति ने उसको गायब किया है। दोस्तों अब पुलिस उसके पुराने पति को उठा लेती है और पुराने पति को उठा करके अच्छी तरह से पूछताछ पुलिस करती है, लेकिन पुलिस को उससे कोई क्लू नहीं मिलता है। पुलिस समझ जाती है कि हो ना हो इसका कोई हाथ इस मामले में नहीं है। अब पुलिस के सामने परेशानी थी और अब पुलिस किसको ढूंढती, इधर उधर तलाश करती है, लेकिन कहीं भी कोई पुलिस को क्लू नहीं मिलता है।
अब दोस्तों, कुछ दिनों के बाद, दो तीन दिन के बाद पुलिस को वहीं के एक पुराने किले के अंदर से एक लड़की की डेड बॉडी मिलती है। उधर अर्चना के जो घर वाले थे, पुलिस में मामला दर्ज करवा ही चुके थे। तो पुलिस को जब डेड बॉडी मिलती है तो पुलिस अर्चना के माँ बाप को बुलाती है और अर्चना के नए पति संतोष को बुलाती है उस लड़की की पहचान करने के लिए। तो यह पहचान लेते हैं और संतोष कहता है कि साहब, यह तो मेरी पत्नी अर्चना है। घर वाले उसको देखकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगते हैं और फिर पुलिस उस डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। पोस्टमार्टम से पुलिस को पता चलता है कि इसको इसकी गर्दन को दबाकर मारा गया है। दोस्तों, यहाँ पर पोस्टमार्टम होने के बाद पुलिस उस डेड बॉडी को उसके माँ बाप को सौंप देती है। माँ बाप उसका अंतिम संस्कार करते हैं और फिर उसके बाद पुलिस पूछताछ में जुट जाती है कि आखिर इसको किसने मारा है और क्यों मारा है। अब उस अर्चना के माँ बाप से दोबारा से पूछा जाता है तो अर्चना के माँ बाप यही कहते हैं कि अब तो हमारे पास कोई ऐसा क्लू ही नहीं है, अब तो बस संतोष के ऊपर ही हमें शक जाता है कि उसने इसको मारा होगा। दोस्तों, पुलिस अब 26 मई 2007 को संतोष को अरेस्ट कर लेती है। उससे सख्ती से पूछताछ जब की जाती है तो संतोष यहाँ पर कुछ भी नहीं बताता है। यहाँ पर संतोष को भी छोड़ दिया जाता है, पुलिस को कोई क्लू नहीं मिलता है। धीरे धीरे समय गुजर रहा होता है दोस्तों, पुलिस अब इस मामले को भूल चुकी होती है क्योंकि अभी तक पुलिस को इस मामले का जो अपराधी था उसका पता नहीं चला था। अब समय 2012 पहुँच जाता है, यानी कि 2012 लग जाता है, बहुत साल इस घटना को गुजर चुके थे। पुलिस भी इसकी फ़ाइल को बंद कर चुकी थी। 6 फरवरी 2012 को पुलिस के सामने एक केस आता है, वो होता है संतोष के खिलाफ। संतोष एक फर्जीवाड़े के केस में आया था। दोस्तों, जो फ्लैट संतोष ने अपनी पत्नी अर्चना के साथ लिया था, उस फ्लैट को वह किसी और लड़की के साथ मिलकर उस लड़की को अर्चना का नाम देकर उस फ्लैट को बेच रहा था। अब पुलिस संतोष को पकड़ लेती है और उससे कहती है कि आखिर मामला क्या है। संतोष सारी घटना बताता है कि यह फ्लैट बहुत महँगा हो चुका है, इसको मैं बेचना चाहता हूं, मेरी पत्नी मर चुकी थी, इसलिए मैंने इस लड़की को अपने साथ जोड़ा है। अब पुलिस का दिमाग थोड़ा सा घूमता है। पुलिस अब उस बहुत साल पुरानी जो फाइल थी उसको खोलती है और अर्चना वाले केस को दोबारा से रीओपन किया जाता है। पुलिस को पता लग जाता है कि उसका कत्ल किया गया था उसकी गर्दन को दबा करके। अब पुलिस आंकड़े जुटा लेती है और दोस्तों अब क्या होता है, उससे पूछताछ की जाती है। किससे? संतोष से, क्योंकि पुलिस को पता लग जाता है कि हो ना हो इस फ्लैट की वजह से भी अर्चना को हो सकता है मारा हो संतोष ने। पुलिस आंकड़े जुटाती रहती है, जुटाती रहती है और 17 जनवरी 2017 को पुलिस को पक्का पता चल जाता है कि अर्चना को संतोष ने ही मारा है। दोस्तों, अब पुलिस उससे पूछती है कि आखिर तुमने उसको क्यों मारा था, तो संतोष सारी घटना यहां पर पुलिस के सामने बयां करता है।
संतोष कहता है कि मैं अर्चना को, संतोष कहता है कि मैंने अर्चना के साथ वह फ्लैट लिया था और हम दोनों उसके अंदर रह रहे थे। उस फ्लैट के अच्छे दाम लग जाते हैं और फिर मैं अर्चना से कहता हूं कि इसको बेच देते हैं, लेकिन अर्चना कहती है कि यह तो हमारे सपनों का घर है, हम इसको नहीं बेच सकते हैं। लेकिन यहाँ पर संतोष को उसको बेचना था, अर्चना उससे मना करती है, दोनों के बीच में झगड़ा होता है। और अब क्या होता है, संतोष कहता है कि क्यों ना इसको रास्ते से हटा दिया जाए, यह तो मेरी जिंदगी के ऊपर आकर एक तरह से पंचायत कर रही है। दोस्तों, यहाँ पर अब अर्चना को संतोष अपने साथ मंदिर ले जाता है, कोल्हापुर मंदिर, वहां पर मंदिर दिखाता है और फिर गाड़ी वापस अपने घर की तरफ मोड़ देता है। रास्ते में एक पुराने किले के पास सुनसान जगह होती है, उस जगह पर गाड़ी को रोक करके अर्चना की गर्दन को दबाकर उसकी हत्या कर देता है। हत्या करने के बाद अब अर्चना को वहीं पर पुराने किले में वह फेंक देता है और अपने घर आ जाता है और आकर के अर्चना के घर वालों से कह देता है कि पता नहीं अर्चना ने जाने कहाँ चली गई है, मुझे तो मिल ही नहीं रही है। उसके घर वाले फिर केस दर्ज कराते हैं और फिर इस केस को सुलझने में 2017 तक का टाइम लग जाता है। 4 नवंबर 2006 को वह गायब हुई और 17 जनवरी 2017 को उस इस केस का खुलासा होता है। यानी कि पुलिस को इतने साल इस केस को सुलझाने में लग गए थे। दोस्तों, यहां पर पता लगता है पुलिस को कि जो अर्चना का नया पति था संतोष, वह सेक्स रैकेट भी चलाया करता था। पुलिस उसको अरेस्ट करती है, उसको जेल में डाल दिया जाता है, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाता है। दोस्तों, यहां पर जो लड़की जिसका नाम अर्चना था, दूसरे लोगों में खुशियां ढूंढ रही थी, अपने पति को छोड़कर उसको लगता था कि दुनिया के सारे लोग अच्छे हैं, उसका पति बुरा है। उस लड़की को यहां पर धोखा मिला, क्योंकि सब दुनिया एक जैसी नहीं होती है, ऊपर का दिखावा कुछ और होता है और अंदर से लोग कुछ और तरीके के हुआ करते हैं। ऐसा ही यहां पर अर्चना के साथ धोखा हुआ। अर्चना अपने पति को छोड़कर खुशियां तलाश करने के लिए गई थी किसी और के साथ और फिर उसने ही उसका कत्ल कर डाला। तो दोस्तों, यहां पर किसकी गलती आप मानेंगे? क्या अर्चना की गलती है या फिर यहां पर आप गलती मानेंगे अर्चना के पहले पति की, उसने उसके साथ बनाकर नहीं रखा? और यहां पर संतोष की गलती तो है ही, उसने उस फ्लैट के लिए अपनी नई पत्नी को मार डाला, मौत के घाट उतार डाला। तो आप ऐसे लोगों के बारे में क्या कहना चाहोगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको इस घटना से यहां पर क्या सीखने को मिलता है। समाज के अंदर बहुत तरह की घटनाएं होती हैं, अपने आप को बचा कर रखना चाहिए, कभी भी इन चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए, वरना जिंदगी एक मिनट में बर्बाद हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर जरूर कर दिया करें, हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊंगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।